अज़िए अज़िए हैलो फ्रेंड्स गोड मॉर्निंग सबके लिए और आज संडे है छुटी का दिन है तो थोड़ा सा आज सभी लोग आराम से उठते हैं तो हम भी आज थोड़ा आराम से उठे और आज जो है हम यह चलिए जैसा भी है और दा हिंदू का सहसन हम कि बैब से पहले जो भी लोग हमारे चैनल पर नए हैब फटापट से दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर डिजिए लाइक कीजिए और इस सेसन को जो है उसके के महतपून वीडियो जो हैं आपको लगातार मिलते रहें और बेला एकन भी दबा दीजिए ठीक है और चलिए आगे बढ़ते हैं तो दोस्तों सबसे पहले आज हम आज के दिन की मुख्य जो खबरें हैं उन पर नजर मार लेते हैं कि आज एक नॉबंबर का जो न्यूज पेपर है उसमें क्या-क्या खबरें आई हैं और हम आज के न्यूज पेपर में क्या-क्या न्यूज हम कवर करने वाले हैं ठीक है यहां पर दोस्तों जो भी मैं न्यूज यहां पर कवर करने वाला हूँ यह इस्टुएंट्स के वाद तो दोस्तों सबसे पहला आर्टिकल यहां पर हम जो बात करने वाले हैं पी एम स्लैम्स पॉलिटिक्स ऑन पुलवामा तो यहां पर पुलवामा अटेक हुआ था और तो वो जो है उस पर यहां पर जितनी भी विरोधी पार्टियां थी तो उन्होंने यहां पर मंत्री ने क्या वोला है क्यों बोला है ठीक है और दूसरा यहां पर स्टेच्व अब लिबर्टी स्टेच्व अब यूनिटी तो स्टेच्व अब यूनिटी के विशह में हम देखेंगे थोड़ा सा ठीक है कल यहां पर दूसरा यहां पर नात मूब सुप्रीम कोर्ट वर् इस तरह चर्चा करेंगे फिर यहां पर CSD केंटीन नोट टू सेल तो इसमें हम देखेंगे CSD क्या है और यह क्या होता है फिर यहां पर यह उतना important नहीं है अब अगला जो हम देखेंगे यहां पर पार्क इन कोलकाता सेट टू टर्न वेस्ट इंटू आर्ट ठीक है तो इसके विशह में देखेंगे कोलकाता में एक पार्क है और वहां पर ए वेस्ट को यूज करके उसको गशाइँ किया जा रहा है फिर यहां पे लव जेहाद के ऊपर This is a जो CM है उन्होंने कुछ बोला है तो उसको हम यहां पर समझेंगे लव जिहाद क्या है और यहां पर कुछ constitutional provisions की हम बात करेंगे जिसमें हम article 226 को थोड़ा सा समझेंगे ठीक है इसके बाद यहां पर देखिए यह इतना important नहीं है और बागी common है फिर यहां देखिए हर्याना डे 55th हर्याना डे तो इसको हम देखेंगे यहां पर हर्याना दिवस क्या है तो इसमें यह बेसिकली हर्याना स्थापना देवस है तो इसको हम समझेंगे हर्याना की स्थापना कब हुई कैसे हुई ठीक है और फिर यहाँ पे हम देखेंगे यहाँ दिल्ली के जो हेल्थ मिनिश्टर है सत्येंद्र जैन तो उन्होंने यहाँ पे बोला है लॉकडाउन विल नॉट स्टॉप इसको मुद्दे को समझेंगे थोड़ा सा इन्होंने ऐसा क्यों बोला है डी यू की यहाँ पे फोर्थ कट अप लिस्ट आ गई है डी यू में जो एडिमिसंस चल रहे हैं उसको थोड़ा समझेंगे इसके अलाबा यहाँ पे आज हम जो सम जारिस की है इसको समझेंगे इसके अलावा यहाँ पे CJI opens country's first e-resort center in नागपूर तो यहाँ पे देश का जो यहाँ पे country का पहला जो यहाँ पे e-resort center यहाँ पे open हुआ है नागपूर में इस विशय को हम थोड़ा सा समझेंगे ठीक है इसके बाद यहाँ पे 36 गड़ यहाँ फाउंडेशन डे है ठीक है ना इस थापना दिवस है तो इसको भी हम देखेंगे 36 गड़ के विशय में समझेंगे यह क्या हुआ और कैसे हुआ ठीक है इसके बाद यह पेश्ट्री टाइप की news है यहाँ पे एक महत्पूर्ण आर्टिकल यह है कि Odisha to reopen schools तो बहुत हम देखेंगे रॉष्णी एक आज का सबसे महत्पूर्ण आर्टिकल जो है यहाँ पे जो आप लोग समझोगे वो है रॉष्णी एक और रॉष्णी एक पे एक महत्पूर्ण निर्ण लिया है जम्मू कस्मी गवर्मेंट है और यह बहुत ही important है तो इसको हम पूरा समझने के वाले है इसके बाद सीपलेब सर्विस यहाँ पे चालु की है रान्टिकल प्रदानमंद्री जी नहीं गुजरात में और देश की यह बहुत है सेवा है इसको थोड़ा से समझेंगे बाकी इसके बाद जैसंकर वान्स ऐगेंस्ट चेंजज तु एल ए सी इसको देखेंग थोड़ा सा यहाँ पर इंडिया प्रोटेस यूएस अमेंड ट्रांस्क्रिप्ट इसको समझेंगे इसके बाद यह कुछ ज्यादा इंपोर्टन नहीं है फिर यहाँ पर देखिए फ्रांस में वो जो इशू चल रहा है फ्रांस में अभी कल फिर अटेक हुआ है एक इसके बाद यहाँ पर देखिए इसमें आज बिजनिस वाले में कुछ खास खबर नहीं है बिजनिस वाले में यहाँ पर आदित पुरी के विशह में हम थोड़ा सा चर्चा करेंगे यह जो है अभी आदित पुरी यहाँ पर HDFC के क्या रहे हैं यह CMD रहे हैं और इनोंने अ अब नए कौन आए हैं और फिर हम science and tech यह सारा सब detail में रहेगा इसको हम अलग से करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे और अन्य जो भी issues हैं वो हम यहाँ से करेंगे चली start करते हैं आज के पहले पेश से तो सबसे पहला जो article आज का महत्पूर्ण है वो है यह प्रधानमंत्री जी PM slams politics on pulvama तो यहाँ पे pulvama attack जो हुआ था इसमें basically 2019 में जो हमारा army के जो trucks थे वो एक group में move कर रहे थे और हुआ क्या था यहाँ पे कस्मीर में उसमें एक attack हुआ था terrorist attack हुआ था और जिसमें हमारे करीब 40 CRPF के जो जवान हैं वो सहीद हो गए थे और इस पे क्या हुआ था जितनी भी opposition पार्टियां है as usual यह कुछ अच्छा तो कहती नहीं है government को कभी भी support नहीं करती है तो इन्होंने यहाँ पे BJP पर आरोप लगाये थे कि यह तो आप केव लिए जो terrorist attack हुआ था इसमें एक जीप में विसपोट अग भरके और वो उसमें जो उनकी एन्वाइ वो सारे जो जा रहे थे ट्रक्स जो जा रहे थे लाइन से उसमें जाके उन्होंने टकरा के वहां विसपोट कर दिया था ठीक है तो इस पर अब हुआ क्या है नया update ही आय ठीक है तो प्रदान मंतरी हमारे ऐसा तो कर नहीं सकते है तो अब ऐसे में क्या है और इनको समझाना भी वेकार है ठीक है तो ऐसे में क्या हुआ है अभी यहां पे पाकिस्तान से एक न्यूज आई है पाकिस्तान में क्या हुआ है वहां के science and technology minister है फवाद चौधरी और उन् यहां पे बोल दिया है देखिए पाकिस्तान की संसत में कि यह जो पुलवामा अटेक हुआ था यह पाकिस्तान इसका जम्मेदार है तो ऐसे में अब क्या है कि अब देखिए बीजेपी को यहां पे मौका मिल गया ना कहने को कि देखो भाईया हम तो clean chat है और आप लोग ही यह एकता दिवस था और एकता दिवस की परेड चल लई थी कहां पे statue of unity के पास में अब यह statue of unity क्या है तो कल हमने बताया था कि भारत के जो पहले ग्रह मंत्री थे ठीक है सरदार वललबबाई पटेल तो उनकी क्या थी कल जन्द दिवस था और ठीक है तो उनकी ही याद में क्योंकि उन्होंने पूरा उनको लोहपुरिस भी बोलते हैं और उन्होंने पूरे देश की जो 562 रियासते थी उन सबका एक ही करण किया था भारत में भारती संग में और उन्होंने Union of India पूरा एक ही करण किया था उसका तो यहाँ पे हम देखते हैं सबसे पहले यहाँ पे Statue of Unity के विशह में देखेंगे आपको मैंने बताया था आप Google कर लीजिएगा और Google करने पे आपको Wikipedia पे बहुत अच्छा यहाँ पे आर्टिकल मिल जाएगा Statue of Unity तो यह क् यह किसकी प्रत्मा है यह वल्लबभाई पटेल की है सरदार वल्लबभाई पटेल और सरदार वल्लबभाई पटेल के विशह में मैंने कल जन्म कुलंडी आप लोगों को लिखने को वोला था शौड में आ देख लेते हैं 1875 में इनका जन्म हुआ था 1950 में यह हार्ट अब बात करते हैं इस टेच्टी अब यूनिटी की तो इसका जो मुख है वो सरदार सरोवर डैम की तरफ है ठीक है और यह इस तरीके से यह कहां पर पढ़ती है यह इस तरीके से यह पर पढ़ती है यह गुजरात में पढ़ती है ठीक है और इसका जो प्रोजेक्ट था 2010 में आया था यह L&T कमणी ने बनाया इस पर जो कुल टोटल खर्चा हुआ वो 2989 करोड का हुआ ठीक है और इसके जो डेजाइनर है स्कुल्टर यह आप नोट कर लीजिए का रामवी सूतर है यह इसके डेजाइनर रहे हैं ठीक है और यहां पर इसको प्रधान मंत्री नरेंद मोधी जी ने 31 अक्टूबर 2018 को 143 वी इनकी क्या है बर्थ एनिवर्सरी पर देश को समर्पित किया था इतना आपको पता होना जी यह मैप में देख रहा है कि गुजरात में यह कहां पर है ठीक है औ यहां पर हमारे प्रधान मंत्री जो हैं इन्होंने यहीं से हमारे जितने भी आई एस में सेलेक्शन पाते हैं बच्चे तो उन कैंडिट्स की यह अब क्या करते हैं यह प्रॉबेशन पर जाते हैं प्रॉबेशन मतलब यह ट्रेनिंग पर जाते हैं और ट्रेनिंग पर कहां सूरी एंदरते लोगों को को हमारे पृतान मंत्री घरा है कौन हमारे जो यहां पर जो लहो परोस है यह हमारे इनकी जो जन्म दिवस है तो basically इनी के ऊपर जो है ये क्योंकि ये पुलिस कानून व्यवस्ता ये सारा सब इनके अंडर में आता है ठीक है तो इसी वज़ए से इनके जन्म दिवस पे यहाँ पे इनको बोला गया है कि भीया आपना यहाँ पर बाबू mindset जो है उसको छोड़ दीजिए अगर किसी के में है और यहाँ पर हमारा जो लक्ष है जो NDA का BJP का वो है minimum governance minimum government and maximum governance यहाँ पर government जो है rule जो है वो कम करने है और public को service जो है वो ज्यादा से ज्यादा देनी है तो आपको इस mindset को अभी से adopt कर लेना है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं अगला यहाँ पर देखेंगे not moves high court and supreme court versus EC curves कलम ने देखा था कि यहाँ पर जो election commission है उसने बोल दिया था कि भीया यह कमल नाथ जो है यह star campaigner नहीं रहेंगे यहाँ पर मद्रदेश में जो election चल रहे हैं तो इस बात पर अब यह supreme court में चले गए हैं और आपको मैं एक चीज़ बता दूँ यहाँ पर supreme court पहले ही आदेश दे चुका है यह जीज़ clear है कि जैसे हम supreme court है high court है ऐसी election commission है election commission को भी यहाँ पर constitution से ही प्रावधान मिले हुए है powers मिले हुई है और वहाँ पर clear है कि election related जो भी मुद्दे होंगे उन पर high court supreme court कहीं भी interfere नहीं करेगा election commission के कार्यों में और नहीं high court supreme court का election के मुद्दों पर कोई jurisdiction बनता है जो कोई भी decision होंगे वो election commission के होंगे तो यहाँ पर अब देखिये मजे की बात यह यह अच्छे से जान है high court supreme court का कोई jurisdiction नहीं है फिर भी चले गए है public को मतलब ऐसे ही ठीक है public को जताने के लिए नहीं जी हम सही है ठीक है अब बात करेंगे यहाँ पर CSD canteen not to sell direct import अब यह CSD canteen क्या है यह canteen stores department होता है और यह सेना में क्या होता है यहाँ पर सेना में जितने भी यह लोग होते हैं जितने भी सरकारी employee होते हैं इन सब के लिए कुछ सरकार सुवदा देती है इनको सस्ते में tax free items provide कराती है तो यह CSD canteen के थूँ यहाँ पर होता है अभी क्या है यहाँ पर कुछ विदेशी आइटमों को भी यहाँ पर यह बेचा जाता था तो इसको अभी यहाँ पर सरकार न जिए उतना important नहीं है ठीक है अब यहाँ पर देखिए आपके लिए एक महत्पूर्ण topic यह आता है कि यह आपके कहीं पर काम आ सकता है आपके answer writing में ठीक है तो पार्क इन कोलकाता set to turn waste into art तो यहाँ पर कौन सा पार्क है अब देखिए कोलकाता वेस्ट बेंगॉल में फ़िए टायरों से ठीक है चंट्री फर्स्ट तब्र पार्क इसे बनाया जा रहा है और Holiday IM पर डा ही यहां बड़ा ही च्छे तरीके से और चाहीं के बनाया जा सज्जित किया जा रहा है जादा हम इसमें डिटेल में नहीं जाएँगे आप लोग इसे अलग से पढ़ सकते हैं Google करके और इसके एब पर आदित तिन अब हम चलते हैं लव जहाद के मुद्दे पर और लव जहाद का एक महतपूर मुद्दा है और इस पर काफी जो सत्ताधारी पार्टियां है basically यहाँ पे BJP और non-BJP पार्टियों में कुछ विवाद चलता रहता है ठीक है अब लव जहाद basically क्या है यहाँ पे लव जहाद असलियत में यह है कि यहाँ पे जितने भी जैसे Muslim Community है तो Muslim Community के पीछे आपने न्यूज पेपर्स में और न्यूज चैनलों पे भी यह देखा होगा जितने भी यह Muslim Community के यहाँ पे कुछ बच्चे जो हैं वो क्या कर रहे हैं हातों में इसकal Мाप बादे बहारी हैं माते पर द बागा लेते हैं हिंदू की वेश भूसा में कुर्था पाजाहमा जो भी है वो अपने आपको हिंदू व्यक्ति यहाँ पे डेपिक्ट करने की कोसिस करते हैं और उसके बाद क्या करते हैं हिंदू महिलाओं को और हिंदू जो लड़कियां होती हैं उनको यहां पे प्रिपोज करते हैं उनसे इस्क वाजी करते हैं और वहां पे उनको यह जताते हैं हम हिंदू है ठीक है और ऐसे में क्या होता है फिर वो गाड़ी आगे बढ़ती है और गाड़ी आगे बढ़ती है तो उनसे साधी कर लेते ह और साधी होने के बाद वो अपनी असलियत पर आ जाते हैं वो अपना धर्म जताते हैं और उन पर force करने की कोसिव करते हैं कि बिया आप तो आपकी साधी हो गई है और अब आप क्या हो जाईये मुसलिम हो जाईये और मीडिया में ऐसा claim किया आता है कि इस लव जिहाद बोलते हैं और लव जिहाद मैं बैसिकली यहां पर ऐसा भी मीडिया में आया है कि इसके लिए फंडिंग होती है बाहर से इनको पैकेज मिलते हैं कि आप कितनी आप हिंदू लड़की के लिए अगर साधी करते हैं तो ये रेट है मुस्लिम लड़की से लव जिहाद का मुद्धा आप समझ गए होंगे तो यहाँ पर अब क्या हुआ है उत्तर प्रदेश के जो चीप मिनिश्टर है योगी आज इतना तो इन्होंने यहाँ पर बोला है कि लव जिहाद और अब यहाँ पर यहाँ पर बोला है तो यहाँ पर इन्होंने बोला है कि हम इसको seriously लेंगे और इसके लिए एक effective law लेके आएंगे यहाँ पर यह देखिए यहाँ पर clear बोला है लव जिहाद और slur political used by the Hindu right wing to target interfaith relationship and marriages involving Muslim men ठीक है यहाँ clearly बोला गया है कि यह जो लव जिहाद है यह केवल और केवल यह इसमें Muslim लड़के होते हैं और यहाँ पर non-Muslim यहाँ पर लड़किया होती है the chief minister also issued a warning यहाँ पर बोला गया है कि इनको धंकी दी गई है यहाँ पर warning दी गई है those who played with the honor of sisters and daughters by concealing their identities and operating secretly ठीक है और यह जो इनका यह चल रहा है यह सही नहीं है और आप लोग सुधर जाएए if they did not meant their ways अगर आप लोग नहीं सुधरेंगे तो राम नाम सत्य आत्रा आपकी निकाल दी जाएगी और आपको पता होगा राम नाम सत्य आत्रा का मतलब क्या है यह अंतेष्टी वाली आत्रा होती है जब आदमी विदाई लेता है ठीक है तो funeral procession ठीक है तो ज़्यादा हमें seriously नहीं लेना है इसको अभी फिलाल यहाँ पे और हम यहाँ पे आगे चलते हैं एक और यहाँ पे हमारे लिए important article आया है article 226 और article 226 से यहाँ पे basically क्या है यह written petitions बताता है यहाँ पे कोई भी व्यक्ति जो है तो यहाँ पे देखिए यह basically इसका मुद्दा जो है ना यह court में भी गया है high court वगरा के jurisdiction में भी है और यहाँ पे एक article आता है article 32 article 32 मैं यहाँ पे बताता हूँ article 32 होता है यहाँ supreme court की writ bititions होती है क्या होती है? Supreme court की writ bititions होती है और यहाँ पे article 226 आर्टिकल 226 के तहत हाई कोर्ड की रिट पिटीसंस होती है और ये आर्टिकल किसके हैं ये सम्विदान के हैं Constitution of India Constitution of India भारत के सम्विदान के आर्टिकल है और इन आर्टिकल के तहत क्या है कि यहाँ पे 5 रिट यहाँ पे मिली हुई है फाइव रिट यहाँ पे मिली हुई है और उन रिट्स के तहत क्या है कि कोई भी यहाँ पे मुद्दा जो है वो कहीं पे भी आपके अधिकारों का अनन हो रहा है तो हम चलिए यहाँ सीधे हम रिट पे चलते हैं कौन कौन सी पाँच है तो आप गूगल कर लिजेगा आपको सिंपल में क्यों कि यह देखिए यहाँ पे न्यूस पेपर का है हम जाला डिटेल में नहीं जाएंगे तो आर्टिकल 226 empowers the high court to issue to any person or authority including the government in appropriate cases, directions, order or writ including writs in the nature of habis corpus तो दोस्तों यहाँ पे यह पाँच आपको क्या है यहाँ पे writis corpus, mendamus, prohibition, co-warantos, certiorary और any of them तो यहाँ पे अलग अलग यहाँ एक साथ जो है इनके लिए कोई भी व्यक्ति यहाँ पे कोई संस्ता high court में move कर सकती है इन मुद्दों पर ठीक है चलिए इनको हम अलग से कहीं पे जब polity के class लेंगे वहाँ पे हम इनको discuss करेंगे फिलाल आपको याद रखना है कि article 32 supreme court में यह red predictions होती है और यहाँ पे article 226 में high court में होती है red predictions और यहाँ पे ठीक है न? चलिए अगले article पे चलते हैं देखिए यहाँ पे कुछ खास नहीं है air quality मैंने आपको बोला था अगले 6 महीने तक यह daily आएगा कुछ ना कुछ तो हमें ज्यादा नहीं देखना है altered court orders थोड़ा सा यहाँ पे हम देखते हैं कि जो भी अभी lockdown चल रहा है तो इस पे थोड़ा सा बढ़िया article यहाँ पे आया है और ज्यादा महत्पूर्ण नहीं है हलका सा हमें से देखेंगे कि यह जो कोरोना कोविड 19 है कोविड 19 की वज़े से जो lockdown लगा है तो lockdown की वज़े से अब क्या है कि यहाँ पे जो court है court है जो basically judiciary जो है तो यहाँ पे judicial process जो है वो थोड़ा सा प्रभावित हुआ है नया एक प्रिक्रिया प्रभावित हुई है और इसके support में यहाँ पे coverage कितने यहाँ पे case दर्ज हुआ करते थे और कितने court जो है निस्तारित कर देती थी उन पर फैसले देती थी लेकिन कोरोना के time पे COVID-19 lockdown की वज़े से या lockdown खुलने के बाद अभी वहाँ पे कितने cases register हो रहे हैं और कितने वहाँ पे e courts के माद्यम से virtually courts के माद्यम से वहाँ पे court cases है 2019 के और यह blue आला जो graph देख रहा है यह यह जो है यह वर्तमान के cases है इस वर्स के तो आप देख रहे होंगे कि lockdown यहाँ पे देखे फरवरी में lockdown लगाता वहाँ तक दोनों समान है फरवरी के बार यहाँ पे जो register cases है वो बहुत कम हो गए है और lockdown जैसे जैसे अब खुलता जा रहा है दीरे दीरे number of registered cases जो है यहाँ पे बढ़ते जा रहे है ठीक है यहीं यह district courts का है और यह देखेंगे high court high courts में भी बिल्कुल same procedure चला है और इसका official data यहाँ देखेंगे sharp fall in the institution of fresh cases जो fresh cases register हो रहे है वो बहुत कम हो रहे है और यहाँ पे देखिए पिछले साल यहाँ district courts में 4588 cases register हुए थे और इस वर्स जो है एपरिल में 904 case ही register हुए है वहीं दिल्ली आई code की बात करें तो 4457 case register हुए थे एपरिल में और इस वर्स केबल 228 case वहीं disposal की बात करें तो यहाँ पे देखिए बहुत कम cases यहाँ dispose हो पा रहे हैं और यह सारा सब इसकी वज़े यहा criminal cases दोनों type के cases में और इससे क्या हुआ है constitutional commitment to ensuring the delivery and access to justice यह थोड़ा सा क्या है यहाँ प्रभावेत हुआ है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं अब देखिए यहाँ पे हर्याना foundation day है आज 1 November है 1 November 2020 तो हर्याना foundation day अब हर्याना यहाँ पे देखिए यह संख्या आप आपके लि आपका क्या हुआ हर्याना यहाँ अब तो हर्याना इस्थापना दिवस कब है 1 November 1956 और इसकी स्थापना हुई तो आपको यह याद रखना है और चलिए यहाँ पे अब यहां पर चलते हैं तो और दोस्तों यहां पर एक चीज और यहां पर देखिए यह नीचे लिखा हुआ information public relations and languages department हर्याना इसका मतलब यह क्या है यह advertisement है और यह किसके द्वारा दिया गया है इस department के द्वारा दिया गया है जो हर्याना सरकार का है official department है ठीक है और हर्याना government का यह advertisement है चलिए यहां पर हम हर्याना दिवस के विशे में थोड़ा हर्याना पर बात कर लेते हैं तो यहां पर आप जो है मैंने आपको date बताई दी है यह जो एक नवंबर 1956 जो है इस दिन यहां पर भारत में बहुत सारे जो राज हैं उनका री विवस्ती करण हुआ था और यह किस article के तहद हुआ था article 3 के तहद हुआ था किसके तहद article 3 आपके लिए एक महत्पूर्ण यह मैं बता देता हूँ जो यहां पर states and its boundaries ऐसे करके यहां पर जो constitution है भारत का सम्मेदान उसके भाग एक में इस तरीके के प्रावदान है और भाग एक में यहां पर चार article आते हैं article 1, 2, 3 and 4 और यहां पर पहला article जो है वो यह बताता है कि भारत की भारत जो गंड़ाज है union of India तो उसमें कौन-कौन से states होंगी यहां पर कौन-कौन सी UTs होंगी और इसकी कौन-कौन सी territories होंगी तो यहां पर तरीके की territories बताई हुई है और आर्टीकल 2 जो है इसमें यहां पर यह बताया गया है कि जो भारत की भारत के बाहर जो territory होंगी उनके विशह में यहां reorganization भारत में लेना उनको उनकी नाम चेंज करना boundary चेंज करना वो सब आर्टीकल 2 में दे रखें और आर्टीकल 3 जो है इसमें भारत की जो boundary है उसके अंदर जो states and union territories परती है उनका reorganization दिया हुआ है ठीक है तो यहां पर आर्टीकल 4 में इन 2 और 3 के विशह में दे रखा है तो यहां पर आर्टीकल 3 जो है वह आपको याद रखना है क्योंकि पेपर में आर्टीकल 3 जादा पूछा जाने की संभावना है 1 2 3 4 बाकी अन्य नहीं आर्टीकल 3 तो आपको याद रखना है आर्टीकल 3 के तहत भारत की boundary जो है उसके अंदर जो भी राज है union territory है इन सब के जो boundary नाम चेंज करना उनका area चेंज करना किसी state को बनाना हटाना ठीक है जो भी सारे प्रावदान है वो आर्टीकल 3 के तहत होते हैं चली आगे बढ़ते हैं यहाँ पर lockdown will not stop spread of virus face mask best vaccine तो यह देख लेते हैं यहाँ जो डिली के यहाँ पर health minister है सत्येंद्र जैन ठीक है तो इन्हों ने एक बहुत ही महत्पूर यहाँ पर statement दिया है और इसको थोड़ा seriously लेना चाहिए और basically इन्हों ने यह बुला है कि lockdown की lockdown अगर आप लगाएंगे तो इससे विसेश कोई फरक नहीं पढ़ने वाला है और इससे नुकसान जादा होने है ठीक है और यह कह रहे हैं कि best जो इसके लिए vaccine है वो यह है जब तक देखिए vaccine आएगी वो तो best ही है लेकिन जब तक vaccine नहीं आ रही है तब तक face mask लगाना और precaution रखना ही best vaccine है उसका एक alternative है ठीक है तो बस यही बोला है और यह आपको सब पता है इस जादा विसलेशन करने की आउशकता नहीं है ठीक है फिलाल यहाँ पे आपके लिए एक और छोटा सा students के लिए है यह जो भी students undergraduate courses में यहाँ पे admission लेना चाहते हैं तो यहाँ पे डैली इनवस्टी काफी popular रहती है admissions के लिए students के लिए तो यहाँ पे डैली इनवस्टी ने online admissions November 2-4 के बीच होंगे तो इसलिए मैं यहाँ पे cover कर दे रहा हूँ आपको पता चल जाए last date for payment जो है यहाँ पे फीस की November 6 है और यहाँ पे college वाले आप लोगों को पता ही होगा लेडी स्रीराम college की यहाँ पे cutoff जो है 100% जाती है लेकिन इसमें fourth list में उन्होंने 99% यहाँ प उद्दव ठाकरे अर्जिस center to raise onion stock holding limit तो उद्दव ठाकरे यह जो है आपको पता है महराष्ट के cm है और यह शिप्षेना के प्रमुक है ठीक है और अब देखिए इनका क्या है यहाँ पे basically मैंने कल आपको प्याज का मुद्दा पताया था प्याज के जो है rate बढ़ रहे हैं और प्याज को जो है essential commodities act के तहद लाया गया और essential commodities act के तहद प्रावदान जो होते हैं उनकी आप जो भी सामान है जो भी वस्तु हैं उनकी आप क्या है भंडारण एक limit से जादा नहीं कर सकते हैं क्या एक limit होगी उस limit से जादा आप भंडारण नहीं कर सकते हैं ठीक है अब उससे जदा आप करेंगे, तो अगर यहां पर देखिए यहां पर एक क्या बोल रहे हैं यहां पर जो उद्दव ठाकरे जी है वो हमारे Central Government से कह रहे हैं कि आप ना Onion Stock Holding Limit जो है उसे 1500 Metric Ton जो अभी कर रही है उससे बढ़ा दो ठीक है To increase the Onion Stock Holding Limit to 1500 Metric Ton for Wholesale Traders मतलब इतना बढ़ाद हो इसे कम से कम अब देखिए यहां पर Wholesale Traders को 1500 Metric Ton करने की क्या वशकता है यहां पर 1500 Metric Ton और यह क्या कह रहे हैं इससे क्या होगा यहां पर In the state who purchased the bulb directly from farmers मतलब अब यह जो Wholesale Traders हैं यह जो किसानों से directly खरीदते हैं भाई तुम थोड़ा-थोड़ा Stock करके बेज दो ना ज्यादा वोर्डिंग करोगे क्या होगा यहां पर देखिए यह सब systematic है यह basically अपनी party politics को थोड़ा बचाने के लिए यहां पर करेवं नन सरकार को बचाने के लिए इन पर दवाग डाला जा रहा होगा और उसके तहत यहां पे यह यहां पर यह हो रहा है खीक है तो यहां पर इन्रोंने बोला एजिक्सकर नहीं है ना और केन सरकार ये अच्छे से जानती है अब यहां पर देखिए एक और चीज आपके लिए क्या है यूनियन कंजुमर अफेर्स फूड पब्लिक डिस्टिविशन मिनिस्टर जो है यहां पर पियूस गोयल ये कल भी नाम आया था ठीक है तो यह आपको याद रखना है जादा इस पर नहीं जाना है अच्छा यहां पर एक चीज और बता दूं यहां पर एक शब्द आया है अराइवल ऑफ खरीफ ओनियन यहां पर यह जो प्याज आने वाली है यह जो कह रहे हैं तो अभी जो यहां पर जो कैप लगा हुआ है यह आपको पता है यहां पर 25 मीट्रिक तन का यहां पर लिमिट लगी हुए है और इसको यह कह रहे हैं 25 मीट्रिक टन से बढ़ागे 1500 मीट्रिक टन यहां पर करने की बात कर रहे हैं अब बात करेंगे खरीफ ओनियन का मतलब क्या है भारत में जो क्रॉपिंग के सीजन है जहां पर टीन सीजन होते हैं एक रभी की फसल होती है एक खरीफ की फसल होती है ठीक है और एक जायद की फसल होती है ठीक है तो यह आपको पता होना जी यह रभी की फसल मतलब यह सर्दियों में जो सर्दियों का मौसम आ रहा है तो इसमें अक्टूवर करीम में बवाई होती है फरवरी मार्च में कटाई होती है तो ये अक्टूवर से आपके मार्च होता है खरीब का सीजन जो होता है ये आपका जून जुलाई से लेके जून से मान लीजिए और ये अक्टूवर तक का होता है और जायद का जो है इनके बीच में ह तो यह मार्च से लेके जून तो यहां पर आप ऐसे बोल सकते हैं एप्रिल और मे का जो सीजन है ये आपका क्रॉप जिसमें आपके तर्गुज करते हैं तो खरीब सीजन मतलब सीजन च्छाई से बात यहां पर हो रही है और यह आप के कोई भी स्बसक्रा बहुत ही répondre ये आप हैं एक्जाम में आपको बस एक बार पता चल गया अब हमेशा आपका टंटा कड़ गया अब कोई भी एक्जाम होगा वहाँ पे इंटर्वी में पूछ लेंगे आपके प्रिलिम्स में में जी के जी एस एससी बैंक से सब में पूछा जाता है रभी की सीजन कब होता है किस मही ने खरीब इनमें फसल कौन सी होती है तो आप इसे और थोड़ा डिटेल में देख लीजेगा ठीक है क्योंकि ये निउस पेपर का है तो यहाँ पे हलका सामने आपको बता दिया अब बात करेंगे यहाँ पे अन्ने कोई आर्टिकल अब देखिए CJI opens country's first e-resource center in नागपू तो यहाँ पे virtual court also launched for transport department to deal with चालान के से जो e-resource center खुला है नागपूर में इसके साथी यहाँ पे एक और चीज यहाँ पे virtual court जो है transport department के लिए यह भी यहाँ पे inaugurate की है अब यहाँ पे देखिए मैंने आपको कल बताया था परसों भी बताया था कि यहाँ पे देखिए आप regular newspaper पढ़ते रहेंगे तो बहुत सारी चीज है आपको daily पढ़ पढ़के याद हो जाएंगी अब दिकिए यहाँ पे cheap justice of India का नाम आगया ऐसे बोवडे अलग से इसे आप note कर लीजिएगा और यहाँ पे एक और supreme court judge का नाम आया है डी वाई चंचूर अब जैसे आप पढ़े इन्होंने न्याय कोशल जो है यहाँ पे इनागरेट गिया है country's first e-resource center तो इसका जो e-resource center जो है इसका नाम क्या रखा है न्याय कोशल ठीक है और at the judicial officers training institute in नागपुर तो यह आपको यह भी याद रखना है कि judicial officers का यहाँ पे training institute भारत में कहां पे है नागपुर में है तो कॉशन कहां से आते हैं यहीं से आते हैं IES का paper कोई ऐसा थोड़ी है कि कहीं से मतलब अफरीका से उठाके ले लिया ऐसा नहीं है सब news paper से आता है बस हम बारी की से पढ़ते नहीं है उसको मतलब हलके में ले ले लेते हैं बस समश्या यहाँ आती है virtual court was also launched for the transport department to deal with the चालान cases अब यह जो है ना transport department के लिए virtual court जो चालू की गई है इसका केवल और केवल परपज है यहाँ पर जितने भी चालान cases है वो यहाँ पे speedily यहाँ पर क्या है निस्तारन हो जाए उनका ठीक है अब यहाँ पर बोला है कि जो जो कोविड है कोरोना है तो उसकी वज़े से यहाँ हमने पीछे भी देखा जो नियाइक प्रिक्रिया है प्रभावित हुई है तो access to justice becoming conditional on access of technology यहाँ पर यह बोल रहे हैं justice बोबड़े यह accept कर रहे हैं इस बात को कि यह जो आपका यहाँ जो judicial process है और जो public को जो justice दिया जा रहा है वो यहाँ पर justice नियाइक प्रिक्रिया जो है प्रभावित हुई है और उसकी वजय क्या है कि देखिए ठीक है इन्होंने court होने e-court बना दी यहाँ पर और यहाँ technology के माद्यम से court लग रही है लेकिन इसका लेकिन वो सारी जो technology है अब देखिए हर कोई हर किसी के पास में बढ़िया कोई camera या फिर बढ़िया कोई microphone आप अब सामने वाले की बात नहीं आ पाएगी आपकी बात नहीं पहुंच पाएगी और इसके लिए internet अब देखिए मेरे पास अभी यहाँ पे मेरे एरिया में या जियो की service अभी अभी आई है और अभी अभी आई है तो मैंने अभी तीन दिन से यह live classes चालू की है मजह क्या है मेरे पास यह सारे सब setup था पहले से लेकिन internet नहीं था अब जब मेरे पास internet नहीं है सोचिए कोई ग्रामीर खेतर में कोई एक आम नागरिक है मेरा तो एक काम दंदा है कि यह मैं पढ़ाता हूँ मेरे पास सारी चीज़े हैं लेकिन जो एक आम आदमी है उसके पास laptop, mic, professional यह सारी चीज़े नहीं होती है कौन सा software है वो बचारा जानता ही नहीं है ठीक है और तो यह सारी समझ्या है और इसकी वज़या क्या है access to technology और technology में हर कोई पहले तो technology हो उस पर खर्चा हो और उसको सीखना तो यह इनों ने accept किया है ठीक है फिर हम बात करेंगे e-resource center is mean to be a setup at mitigating various inequalities by being connected to the supreme court और यह e-resource center जो है यह पूरे भारत के लिए होगा यहाँ पे supreme court, high court और जितनी तालुका court होंगी सब इससे connected होंगी और यहाँ से क्या होगा easiest way of filing court matters by using technology जिन लोगों के पास technology है या जो भी बकील है या जो कोई भी इस field में काम करते हैं वो लोग technology का प्रयोग करक के e-filing के माध्यम से इस resource center के माध्यम से यहाँ पे अपने cases को file कर सकते हैं और नयाइक प्रक्रिया थोड़ी सी सुद्रन होगी अब virtual court की बात करें है तो यह कहां से काटोल एक जगह है यहां से function होगी काटोल आप याद कर लीजेगा यह virtual court जो है काटोल में है और यह कहा है महराष्टरा to deal with traffic चालान cases in महराष्टरा ठीक है all judges across the country will be able to access the court online और यह जो हमने यहाँ पे e-resource center है और यह virtual court है यह सारी सब online होगी कोई भी judges से connect हो सकता है अब दिखिए यहाँ पे एक और चीज आपको बता दूं question आ सकता है यहाँ पे जो supreme court का e-court committee है supreme court की कौन सी committee e-court e-court मतलब जो electronically यहाँ पे court का system जो चला है lockdown की वज़े से अभी जब तक vaccine नहीं आ जाती तो उसके chairman कौन है तो justice dy चंद्रचूर justice चंद्रचूर का पूरा नाम क्या है justice dy चंद्रचूर देखिए यहाँ पे मैं mark कर देता हूँ justice dy चंद्रचूर तो यह जो है यह क्या है यह chairman है किसके SC की supreme court की e-court committee के है ठीक है और यहाँ पे एक चीज़ और मैत्पून आप point यह note कर लेना Delhi was the first to start virtual traffic court in India यहाँ पे यह traffic court जो है यहाँ पे virtual court यह महराष्टरा की यहाँ पे launch हुई है यह transport department के लिए लेकिन दिल्ली जो थी वो virtual court start करने वाली traffic के मामले में यह पहली state थी ठीक है तो आपको यह question ऐसे आ सकता है कि यह किस राज भारत का कौन सा राज जो है वो virtual traffic court इस्तापित करने वाला पहला राज है तो उसमें आपको दिल्ली लिख देना है ठीक है यहाँ पे देखिए राज अगर ऐसे आता है तो मतलब उसका मतलब यह नहीं है कि आपको के साथ दिल्ली तो भईया वो क्या है union territory है को ले नहीं तो वहाँ पे कई बार क्या है वो जब question बनाए जाते हैं तो वहाँ पे यह भूल जाते हैं कि यार हमने राज लिख दिया है वो UTV होती है तो बात करेंगे अब यहाँ पे e-code mobile application इस सब के लिए नहों ने एक e-code mobile application भी बना रहा है तो इसको भी आप लिख लीजिएगा ठीक है और देखिए यहाँ पे यह facility कितनी जगे अविलेबल है e-filing facility अविलेबल इन 17 high courts, 3 high court benches, several district courts तो यह सब जो है यहाँ पे यह अविलेबल है और देखिए अभी यहाँ पे connectivity की बात अब देखिए Supreme Court के पास अच्छी connectivity नहीं है और कल जो है मुकल रोदगी जो है तो उन्हों जीओ की दरब से उन्हें offer दिया है कि जीओ के आप लगवा लीजिये सब जगे और जीओ की service बहुत बढ़िया है तो यह अलग आसपेक्ट है लेकिन यह कल न्यूज में आया था इसलिए हमने बता दिया चर्चा कर ली अब दिखिए आपके लिए बहुत महित्पूर है यह बहुत सारी स्टेट जो है वो एक्जिस्टेंस में आई हुनका रियोगनाईशन हुआ अर्टिकल 3 के तैत लेकिन यहां पर यह जो बात हो रही है यह स्टेट रियोगनाईशन ठीक है यहां पर यह स्टेट फाउंडेशन दे च्छत्तिस गड़ यह उन्हीं सचपन को नहीं हुआ है यह कब हुआ है 2000 में हुआ है कब हुआ है 2000 अब देखिए चलिए इस पर हम चल चलते हैं यहां पर पहले तो हम यहां पर यह देख लेते हैं देखिए और महत्पूर्ण क्या दे रखा है आपको भूपेश बगेल यहां के क्या हैं 36 कड़ के CM है तो आपको यहां से 36 तो आपको पता होना चाहिए ना कि वहां पर 36 गड़ में एक यह योजना लाई गई है राजीव गांदी किसान ने आई हो जना तो आप इसको आप गूगल कर लीजिएगा और यह यहां पर कह रहे हैं देखिए यहां पर राजीव गांदी किसान यह देखिए जब भी यह इस तरीके का एड देती है ना कोई सरकार तो आपके लिए एक बहुत शौर्ड में आपको यहां पर बहुत सारी चीज़ें वो बताती है कि हमने पिछले साल में यहां यहां से पढ़ लेना चीज़ें और यहां से आपके प्रॉबेबल कॉश्यंस मिलते हैं चलिए यहां पर हम बात करते हैं देखते हैं इन्होंने क्या वोला है इन्होंने बोला है राजीम गांदी किसान ने आए योजना तो इसके तैस 5750 करोड टू बेनेफिट 19 लाग फार्मर्स इन्होंने 19 लाग किसानों को यहां फायदा हो रहा है इससे और इसके लिए इन्होंने करीब पॉने 6000 करोड का यहां प्रोविजन किया है 3000 करोड ठीक है राइट विंग की सरकार है तो यहां पर गौधन ही न्या योजना तो इन्होंने भी गोला चलो भाई हम भी इसमें डुपकी लगा लेते हैं ठीक है तो यहां पर फर्स्ट इस्टेट टू मॉनेटाइस कावडंग तो इस दीक है बहुत अच्छा इनिशेटिव है ऐ कमेंट कर रहा हूं यह बस एक सरकास्टिक रिमार्क है और कुछ नहीं है यहां पर देखिए यह अच्छी रोजना है बस ऐसे ही ठीक है फर्स्ट इस्टेट टू मॉनेटाइस कावडंग एवरेज पेमेंट आफ नाइन करोड एवरी फोटनाइट मतलब फोटनाइट का मतल किषान से घाय का गोबर नहीं खरीदा जा रहा है लkea कोई किसाउन निस्टारंड नहीं करता ह्यद्ध है और यह फिर करने के लिए जगें चाहिये होती है अब देखे सरकार क्या करेगी इसको किसी कंपणी को देदेगी या इसको क्या करेगी खाद में कनवर्ट करा लेगी जैविक खाद बन जाती है बहुत अच्छी खाद बनती है ठीक है उस पे हम अलग से किसी वीडियो में कवर करेंगे फार्मर्स 9000 करोर शॉट टम फार्मर्स लोन वेव डॉप यहां पर देखिए 9000 करोर का अब यह देखिए इनके चुनावी मुद्दे हैं यह बता रहे हैं कि भाई हमने देखो चुनावी वादा किया था कि हम फार्मर्स का लोन वेव आफ कर देंगे मतलब रिणम आफ ही कर देंगे तो यह देखिए यहां पर ब्याली स्वा यह कड़ों फार्मिंग लेंड एक्क्वार्मिंग फॉर एस्टेबलिसेंगा इस्टील प्लांट इन लोहंडी गुडा बस्तर यह कह रहे हैं देखिए बस्तर का यहां पर मेंशन क्यों किया है बस्तर जो है ना यह और यहां development होगा तो इससे क्या है यहां पर तो यह आपको याद रखना है कि देखो यहां एक नया इस्टील प्लांट लगने वाला है अब यह देखिए बस्तर जो है लोहंडी गुडा आ सकता है बस्तर आ सकता है आपसे पेपर में यह कहां पढ़ता है यह भाईया यह 36 ग Community Forest Rights यह basically क्या होता है कि जो भी यह देखिए जो forest होते हैं यहां पर हमको क्या करना होता है अब देखिए हमारी जो बायो डावरस्टी है उसको प्रिजर्व करना है और उसको प्रिजर्व करने के लिए हमारे environmental laws हैं बहुत सारे और यह laws जो हैं इनके तहर जितने भी वनों मे जंगलों में जितने भी वने जीव जनतु हैं उनके protection के लिए बहुत सारे अलग अलग और अलग से act आई हुए हैं अब ऐसे में क्या होता है कि उन जैसे सबोज कीजिए tiger reserve कहीं बना दिया tiger reserve बना दिया तो tiger reserve जब गोसित किया आता है तो उसमें क्या होता है एक core zone होता है core area जहां पर कोई भी नहीं जा सकता और यह tigers को सचंद घूमने के लिए उसके बाद एक buffer zone होता है buffer zone ठीक है buffer zone बोले कि यहां पर लोग आ जा सकते है टूरिस्म टूरिस्ट आ सकते हैं देखने जैसे सबोज करो यहां पर गना पक्षी विहार है तो वहां लोग आप घूमने चल ठीक है तो यहां पर जो आसपास यह लोग जो रहते हैं तो इन लोगों के यहां पर forest rights होते हैं और forest rights जो होते हैं इसके तहत यह जो भी यहां पर ऐसे areas में लोग रहते हैं ठीक है तो इन लोगों को यहां पर इन्होंने बोला है 51,00,00,00 acres of forest land जो है इनको इसके तहत यहां पे इसको cover किया गया है, highest procurement of minor forest produce, highest remuneration for तेंदू पत्ता देखिए, यहाँ पे मैंने अभी तेंदू पत्ता नाम लिया था और यहाँ आ गया तेंदू पत्ता collection procurement of 31 minor forest produce under यहाँ पे MSP, चीक है new avenues of employment generation during the lockdown, highest number of jobs under मन्रे का daily employment provided to 25,000,000 people, unemployment rate in October reaches 2%, one of the lowest in the country, यह कह रहे हैं कि यहाँ हमारा जो राज है, इसमें unemployment rate पूरे देज में सबसे कम है, 2% है, और सही बात है, अच्छी बात है, दीए, 36 करना जब से अलग हुआ है, तब से यहाँ की सरकार हैं बहुत अच्छे से perform कर रही हैं, और 36 कर जो है, जो development के विविन मानक हैं, उन पर नए स्थम्भ करता जा रहा है, इस बात में कोई दो राय नहीं है, मद्य प्रदेश भी बहुत अच्छा कर रहा है, agriculture और विविन खेत्रों में, 36 गडब बहुत अच्छा कर रहा है, ठीक है, एजूकेशन यहाँ नहीं बोला है, 54 schools established अंडर स्वामी आत्मानंद इंग्लिस मीडियम school scheme, तो देखिए यहाँ पर जनरली राज्चे सरकार हैं जो होती हैं, वो हिंदी मीडियम को प्रमोट करती हैं, लेकिन इनों नहीं यहाँ पर स्वामी आत्मानंद इंग्लिस मीडियम school scheme एक चालू किया है, और इसके तहर्त चववन यहाँ पर English medium school यहाँ पर established किया है, dry रासन अंडर midday meal scheme, तो यहाँ पर dry रासन दिया जा रहा है, 29 लाग schools को और वहाँ पर जाने वाले जो बच्चे हैं, जो प्रभावित हैं, school नहीं जा रहे हैं, तो उनको यहाँ पर घर तक रासन पहुचाया जा रहा है, schools in नकसल affected regions reopen after remaining shadyas हैं, वहाँ के जो schools हैं, वो यहाँ पर दुबारा चालू हो गए हैं, ठीक है, तो इस तरीके की यहाँ पर यहाँ पर यह चीज़ें जो हैं, यहाँ पर लागू की गई हैं, schools in नकसल affected regions, तो यह हमने देख लिया, innovative educational web portal based scheme पढ़ाई तुनहार दौर, तो यहाँ पर पढ़ाई तुनहार दौर, मतलब बच्चे जो है, लोगडाउन के जाए से घर पे हैं, तो घर पे ही, वो web portal के माध्यम से, mobile से ही यहाँ पर, यह एकसेस कर सकते हैं, यहाँ इन्होंने अपनी website दी है, इसका benefit यहाँ पर, साड़े उन्तीस लाग बच्चे जो है, online classes ले रहे हैं, ठीक है, और उन्हें बहुत सारी चीज़ा है, आप यहाँ पर देख लीजेगा, industrial growth, health and sanitation, बहुत सारी चीज़ा है, आप इन्होंने बोली है, 65% decline in malaria cases in one year under malaria मुक्त बस्तर अभयान, देखिए बस्तर रीजन ना बहुत ही यहाँ का undeveloped दिला का है, और इसी वज़े से जहां पर भी undevelopment होता है, गरीबी होती है, वहाँ पर जो कुछ negative forces होते हैं, वो क्या है, वो active हो जाते हैं, तो यही नकसल प्रभावितेरिया भी है, और यहीं पर malaria भी बहुत है, गरीबी है, तो और गरीबी की देखिए, बज़े है, आपको एक बात और बता देता हूँ, यहाँ पर जो स्वास्त वे है, किसी व्यक्ति का, किसी परवार का, सबोज कीजि तो यह भी एक स्वास्त, मतलब बीमारी जो है, यह भी गरीबी का एक मुख्य कारण है, यहाँ पर देखिए, पैसट परसेंट जो है, यहाँ पर malaria के के से यहाँ इन्होंने कम कर ली है, यह बहुत बड़ा achievement है, cleanliness survey 2026 का declared the cleanest state of India, और यह तो आप से paper में बार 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 पू पूछा गया था, ठीक है, cleanest state of India कौन सी रही है, इसमार भारत का सच्चता सर्वेक्षन हुआ है उसमें, ठीक है, 36 गर्ड, honored with 14 more awards in various categories related to cleanliness, hygiene and sanitation, तो यह सारा जो है, यहाँ पर बहुत सारे इनको award मिले हैं, under मुक्षमंत्री supportion अभ्यान, तो यह देखिए, यह आप note कर सकते मुक्षमंत्री supportion अभ्यान, 13.79% decline in the rate of malnutrition, तो देखिए, यह भी बहुत अच्छा इनका achievement है, कि इन्होंने malnutrition, मतलब कोपोशन, तो कोपोशन को यहाँ पे इन्होंने कम किया है, कोपोशन, ठीक है, और यहाँ पे 67,000 children became malnutrition free, बहुत अच्छा achievement है, इनका, weekly heart bajar clinics, तो द कितने अच्छे-च्छे initiative यहाँ पे लेके आए है, और देखिए, यह आपको अलग से कहीं नहीं मिलने वाले है, यहाँ पे add आया है, तो आपको मिल रहे है, चत्तीस का leads in the industrial development, 848 new industries and investment वर्थ 15,000 करोड, तो यह कह रहे हैं को 15,000 करोड का recently investment आया है, new industrial policy, तो यहाँ पे industrial policy अब देखिए, यहाँ पे यह थोड़ा tribal इलाका बहुत है, तो जो forest produce है, वो यहाँ की लोगों की बहुत ही महत्पून क्या है, यह आजीव का का सादन है, तो इसको यहाँ पे industry में convert किया जा रहा है, उसको industry में convert किया जा रहा है, ठीक है, अब देखिए, यहाँ पे आगे schools after November 15, तो इन्हों ने बोला है कि बहुत जो यहाँ के CM है, अब देखिए, मैंने बोला था ना, यहाँ पे नवीन पतनाएक, जो है यहां के CM है, ओडी सागे, ठीक है, यह कौन है, यहाँ के CM, यहाँ के ओडी सागे, तो इन्हों ने यह बोला है कि यहाँ जो online classes यहाँ चल है ठीक है ये सभी सरकारे चला रही है इन्होंने बोला है कि ये उतना successful नहीं हो पा रही है हमारे राजमें और उसकी वज़य क्या है गरीबी और गरीबी की वज़य से क्या है लोग जो है तो इन्होंने ये अब कि यहां पर आएंगे तो क्या होगा यहां पर खर्चा नहीं करेंगे खर्चा नहीं करेंगे तो tax नहीं आएगा tax नहीं आएगा तो सरकार को revenue नहीं आएगा ठीक है और सरकार की आमद नहीं नहीं होगी तो वो खर्चा कैसे करेगी ठीक है तो ऐसे में यहाँ पर मजबूरी हो गई है और इनों ने यहाँ पर decision लिया है कि भीया आज से हम यहाँ पर beach और park जो है इनको खोल देंगे केरला में बहुत अच्छे अच्छे beach है और आपको विदेश जाने की ज़रूद नहीं है अब यहाँ पर केरला में भारतिये बीचों का आनंद ले सकते हैं बहुत अच्छा फिर हम आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर कुछ खास नहीं है फिर crucial polling phase न बहार तो बहार में नॉवंबर तीन को जो है यहाँ पर अगला जो अगले phase का election होना है हमें ज़्यादा detail में नहीं पढ़ना है इसे ठीक है बच डेट से याद रखनी है कि भी यहाँ इस दिन हो रहा है और ऐसे ऐसे और यह पार्टियां एक बार पढ़ लेंगे काम खतम बार बार पढ़ने की जड़ोती नहीं है अब देखिए आज का सबसे महतपूर्ण जो article है वो हम आज discuss करने वाले हैं अभी J&K Government Voids Roshni Act अब यह Roshni Act जो है यह क्या है इस चीज को हम समझेंगे ठीक है तो यह Roshni Act जो है Basically पहले से समझ लीजिए Roshni Act क्या है तो Roshni Act basically क्या है इसका यह short name है Roshni Act लेकिन इसका official name क्या है जो इसका act आया था इसका official name है Jammu & Kasmir State Land Vesting of Ownership to the Occupants Act 2001 इसको हम Roshni Act के नाम से जानते हैं तो पहले से समझ लेते हैं नाम से पता चला होगा यह Jammu & Kasmir का है राज्य का है और यहाँ पे State Land मतलब राज्य सरकार की जो जमीन है उससे related है अब ब्रेकिट में लेका है Vesting of Ownership to the Occupants इसका मतलब क्या है कि जो भी जिन लोगों का यहाँ कबजा है उन लोगों को Ownership दी जा रही है तो इस चीज का यह क्या है यह Act 2001 में लाया गया था अब इसको हम विस्तरत समझते हैं तो नाम से पता चल गया होगा हम किस विशे में बात करने जा रहा है Actual में क्या होता है कि यहाँ पर रोशनी Act जो है यह फारुक अबदुल्ला जब यहाँ पर CM थे तो उनके टाइम पर यह इस तरीके का यह Act लाया गया और यह Act जो है देखिए यहाँ पर कुछ New Channel जो है वो बहुत अच्छे से और कुछ यहाँ पर संस्ता हैं, सरकारी एजेंसिया है बहुत अच्छे से यहाँ पर जो क्या है यहाँ पर एक्टिविज्म यहाँ पर उसका जो क्या बोलेंगे अपना धर्म नेवा रहे हैं वो बिलकुल जीरो पर जाके और अंदर तक यहाँ पर गुसके और चीजों को निकालने की कोजिस करते हैं और उसी के तहद यह रौसनी एक्ट का मुद्दा यहाँ पर आया था और G-news वालों ने इसको अच्छे से कवर किया था और आप इसके सर्च कर सकते हैं Google पर या फिर कहीं पर G-news वालों ने इसे बहुत अच्छे से कवर किया था और उसमें इसके बारी की से एक एक पॉइंट को बताया था काफी टाइम हो गया ठीक है और इस पर देखिए ऐसा नहीं है Google G-news वालों ने किया है बाकी अन्य लोगों ने भी इसको कवर किया है और यहां पर सरकार, High Code देखिए High Code का DCN आया हम ऐसी बात नहीं करते हैं कि नीज पेपर ने कवर कर दिया यह सम्वेदानिक मुद्दा बन गया है ठीक है तो यहां पर इस पर क्या है बेसिकली रोशनी एक्ट के तहट यहां पर क्या किया गया systematic तरीके से जो claim किया जा रहा है new channel दोरा वो यह किया जा रहा है सरकार ने एक proposal यहां पर produce किया कि भई यह हमारी सरकारी जो जमीने हैं, खाली जमीने पड़ी हैं जैसे कोई highway है highway के बगल से जमीन है कोई जैसे नाला है, नहर है उसके बगल से जमीन है कहीं पे भी कोई जमीन है शेहरों के बहार जमीन है तो उन पर हमारा कोई earning नहीं आ रही है बोले कि कुछ लोग जो गरीब लोग होते हैं वो कबजा कर लेते हैं अब हम क्या करेंगे उन लोगों से उन लोगों को बेज देंगे बोले वही है ठीक है तुम रहो सिस्टेमेटिक हम उन्हें पट्टा दे देंगे और उसके लिए एक एक एक्ट बनाया और बोले कि इस से क्या होगा हमें क्या मिलने वाला है सरकार को 25 जया करोड की आमद नहीं होने वाली है और किस से होने वाली है हम यहां कम से कम उन्होंने बोला कि 25 लाक कैनाल कैनाल वहां की यूनिट ओफ मेजरमेंट ओफ लेंड है ठीक है तो 20 लाक कैनाल भूमी हम हस्तांतरित करेंगे कब्जे वाले लोगों को ठीक है और इस से हमें 25 जया करोड का मुनाफ़ा होगा ठीक है लेकिन एक्शल में क्या हुआ अब इन्होंने हस्तांतरित तो कर दिया और अच्छी घासी भूमी का बहुत अच्छी अच्छी भूमियों का इन्होंने हस्तांतरित कर दिया कब्जे वालों को जहां कब्जे नहीं थे ना कबजे करवा के वहाँ पर हस्तान करवाया गया बोले भीया तुमको लेना है कबजा तो दिखाओ अपना ठीक है और कबजा ले लो हमसे हम दे रहे हैं तुम ले लो तो कहने का अब यह यहां पर क्या है कुछ यहां पर जो इस्टेमेटिक कर ने की कोसिस की गई थी वह भी सिस्टेमेटिक तरीके से अब डेमोग्राफी चेंज कैसे की गई थी तो देखिए यहां पर जैसे माना कोई Hindu dominated area है Hindu dominated area आप जैसे माना जम्मू है जम्मू में वहाँ पर Hindu dominated area है तो वहाँ पर देखे वोट की politics है अब इनके candidate कैसे जीत के आएंगे ठीक है तो वहाँ पर सब्सक्राइब कीजिए जो जाएंगे कोई कोई इसमें दिक्कत नहीं है अब जब रहेंगे तो फिर उनके जो परवार वाले हैं रिस्तेदार वह आएंगे दीरे-दीरे क्या है वहाँ population जो है balance में आ जाएगी ठीक है और उससे क्या है डेमोग्राफी जो है वहाँ के डेटा जो है वो change होंगे उससे elections प्रवावित होंगे बहुत कुछ था इसमें ठीक है और यह मेरे अपने व्यू नहीं है जो यहाँ मेडिया में है officially यहां आ रहा है वह मैं बता रहा हूं ठीक है और आप देख सकते हैं सर्च कर सकते हैं अब इसमें क्या होता है 2014 में controller and auditor general देखिए CA जी ने यहां पे इस पे study की और बोला के भई आपने तो प्रपोज किया था 25,000 करोड आएंगे लेकिन आए कितने हैं actually 46 करोड आए हैं ठीक है और यह 2007 और 13 की इन्होंने study की 2007 और 13 के बीच की इसमें केवल 76 करोड रुपी realize हुए मतलब आमनी आई सरकार की और अब क्या होता है यह मुद्धा जब new channels में आया और इधर उधर आया ठीक है तो यहां पे यह high quotes में गया जुडी शेरी के पास क्या matter और देखिए यहां पे क्या होता है यहां पे जो high quote है तो यहां पे हमने इसको देखिए पूरा पढ़ देता हूं तो यह रा ठीक है अब हुआ क्या है यहां पे the JNK government has decided to implement the high court order high court का जो order आया है high court का order के आया है कि बोले यह जो law है रोश्णी act जो है यह unconstitutional है constitution के प्रावधानों के against है ठीक है as amended from time to time और इसको जो है समय समय पे बदला गया है इसके प्रावधानों को ठीक है यह क्या है constitutional है contrary to law है कानून के खिलाप है and unsustainable और यह लागू नहीं रहना जाए यह high court ने बोला और high court की जो यह आदेस आया है तो इसको अब जम्मू कस्मीर की जो सरकार है वो अब वरतमान में केंड चला रहा है वागी सरकार अभी election तो हुए नहीं है तो यहाँ पर जम्मू कस्मीर की जो government है उसने high court के आदेस की पालना की है और आदेसों की पालना करने के तहद इसको क्या कर दिया है यहाँ पर null and void गोसित कर दिया है अब बोला जब लीगल है तो इसके तहद जो यहाँ पर land transfer हुई है अब दिक यह कोई revenue तो आया नहीं है ऐसे ही कबजा दे दिया लोगों को ठीक है अब यह जो जमीन भूमी यहाँ पर जो इनको transfer हुई है इसको वापस सरकार के कबजे में लिया जाएगा illegal जो occupants हैं उनको खाली करवाया जाएगा और यहाँ पर यहाँ पर यह सारा प्रावदान तो यहाँ पर देखिए null and void and has decided to retrieve the land within six months और यहाँ इन्होंने एक समय सीमा रखी है कि अगले छह महीने के अंदर इस पूरी भूमी को यहाँ पर recover कर लिया जाएगा the principal secretary has been asked to pass an order declaring all actions taken under the act as void up initio तो दोस्तों यहाँ पर यह अब इनीशियो जो है आपके लिये important हो सकता है देखिए वाइट का तो मतलब हो गया अब यह निरस्त हो गया अब इनीशियो मतलब from the beginning जब से यह लाग हुआ है तब से ही यह कुछ Greek और Latin के phrase है आपको याद होना चाहिए अब इनीशियो इंग्लिस में use होते हैं आजकल तो ठीक है तो यहाँ पर रोशनी एक्ट का मुद्धा यहाँ पर हमने पूरा cover कर लिया है डिटेल में आप इसको गूगल कर सकते हैं Wikipedia कर सकते हैं और बहुत सारे चैनलों ने आपे cover किया होगा तो वहां से आप देख सकते है ठीक है अब बात करेंगे इसके आगे तो सी प्लेन मेक्स स्प्लैस और साबरमती तो यहाँ पे कल हमारे प्रधानमंदी जो है जब वहा यहाँ पर लॉंच किया है तो इसको शॉट में देख लेते हैं country's first sea plane service देश की पहली इस प्रकार की सेवा है statue of unity near केवडिया in नर्मदा district of guzrat in the साबरमती riverfront in एमदाबाद तो यह दो कहां से कहां तक की service है पहला है यह देखिए कहां से कहां तक की service है statue of unity जो कहां पढ़ रही है हमने पीछे भी बताया था केवडिया area है वहाँ पर यह नर्मदा district में पढ़ता है ठीक है और साबरमती यहां river है ठीक है तो यहां से लेके यह साबरमती riverfront एहमदाबाद तो यह एहमदाबाद तक की यह सेवा है और यहां पर देखिए सरदार सरुवर डेम के पास से यह की गई है और इसमें अभी वर्तमान में जो इनन लॉंच की 19 सीटर सी प्लेन था और यह देखिए थोड़ा सा यहां पर एक concern आया है कि 19 सीटर जो सी प्लेन है इसकी आयू 50 साल की हो गई है तो यह थोड़ा सा एक security issue है माना यह crash हो गया खराब हो गया engine खराब हो गया तो क्या होगा वही इसमें जो बैठे हुए लोग है जान पर बनाएगी तो यहां पर अब यह मामला जो है यहां डायेक्ट्रेट जनल ऑफ सिविल अविएशन के पास आगया है अब इसमें जाच पड़ता लोरी इन से पूछा या रहा है यह आपने यह permission कैसे दे दी ठीक है तो यह अपना यहां पर यह आप देख लीजेगा इसको ज्यादा एटिल में हम नहीं जा रहे हैं ठीक है बीजेपी रेजिस पाकिस्तान एवरी टाइम इट फेसे डिपीड यह सब पॉलिटीकल है यह आपको नहीं पढ़ना है यह इस तरीके के कुछ भी स्टेटमेंट आते रहते है ठीक है आपके लिए कुछ इंपॉर्टन नहीं है फिर हम बात करेंगे जैशंकर वांस चेंजेज टू लोटी कल हम ने देखा था कि यहां पी जो कुछ हमारे पड़ोसी देश हैं वो क्या कर रहे हैं हमारे सीमा जो समझळोते हैं उनकी क्या कर रहे है इजएं नहीं कर रहे हैं ऐसे में यहां पे हमारे जो विदेश मंत्री है hundreds module एस जैशंकर तो यह नोंने उनक sexual control ठुक है तो यहां पे चाइना को यहां पे बार वारन खिया है कि आप माँ जाओ और हमारे हिस्सों को अपने मैप में मत देखाओ और हमारे ऐसा मत करो कि यहां पर बार-बार अपने सेनकों को बेज देते हो, सुधर जाओ, ठीक है, दूसरा यहां पर मुद्दा जो है, यह बगल वाले इस आर्टीकल में हम देखेंगे, इंडिया प्रोटेस, यूएस अमेंड ट्रांस्क्रिप, अब देखें, यहां पर हुआ क्या, आभी goosebumps टू डायलोग हुआ था, इंडिया यूएस का, इंडिया यूएस का, टू प्लस टू डायलोग हुआ था, ठीक है। और इसमें यहां पर यह यहां पर यह से एक।, यहां पर कौन है, यहां पर एक। शुएसटर और होम मिनिस्टर इनके साथ में यह वष्तरत बैटा कुई अब इसके बाद में क्या हुआ यहां देखिए टू प्लस टू मीटिंग होने के बाद मैं यहां पर उन्होंने ऑफिशियल जो वहां पर जो इस्टेटमेंट दिया वहां जाके तो उसमें इन्होंने क्या बोल दिया कि हमारे यहां पर जो जो राजना सिंगी है और इसके यनोंने यह बोल दिया है भाई बारस सरकार कह रही है कि रैकलेस एग्रेशन आँर नौर टीस Bılmış यहां पर यहाँ पर रेक्लींष वर्ड यहाँ थुड़ा सा है यहाँ पर भाहरत नहीं परने सब्सक्राइड कराया है बोला 되면 एक आप रेक्लींष का मतलब है कि और अगर एस ऐसा बोलेका तो इसका मतलब क्या इंटरनेशनल यह जाना का और फिछाना जो है दड़ादeur आइप अदर ठीक है और भारत में इसका मतलब सीधा से जाएगा भारत कमजोर है तो यहां पर इन्हों ने ओब्जेक्शन दिखाया है और इस बात को यहां पर जो वहां की जो सरकार है उसने मान कर दिया है यहां हमसे गलती हो गई है और इसको स्टेटमेंट को ऑफिशली हो चेंज करके दुवारा दे रहे हैं तो आप इस मुद्ध्य को पढ़ लीजेगा बेसिक जो है इसका अंडर का मैंने आपको बता दिया इस्टबल बर्निंग एरिया मैंने आपको बताया था कि चल जलाने की जरुद नहीं पड़ेगी खाद में कनवर्ट हो जाएगा दस से पंद्रे दिन में एक महीने में ठीक है और बढ़िया खाद बन जाएगी तो यह अच्छे इनिशेटिव है डेली गवर्मेंट के तो आपको पता होने चाहिए अब देखिए अब हम वर्ल्ड न्य यहां पर यहां पर आपको सिंबल पता होने चाहिए अ एक का गधा है और एक का हाती है ठीक है एक का गधा सिंबल है और एक का हाती तो यह चीज़ें आपको बेसिक पता होनी चाहिए है और वर्तमान में जो यहां पर जो क्या है राश्टपती है ट्रम्प वो रिपब्लिकन पार्टी के मेंबर है और वो दुबारा से चुनाब तो अब देखिये जब वह चुनाव लगना है तो उनकी पार्टी के जो पुराने लीडर्स है वह यहां पे support में आएंगे तो ओबामा जो है वह ग्रेंड मॉस ठीक है और यह कोई ज़्यादा हमारी लिए इंपोर्टेंट नहीं है प्रीष्ट वांडेट इन शूटिंग इन फ्रांस देखिए फ्रांस में जो टेरर अटेक हुआ है तो यहां उसी सिक्वेंस में इसको देख सकते हैं अब देखिए बहुत महतकूर्ण आर्टिक आपके लिए क्या है आज का लिए देखिए बीच में आपने देखा होगा एक महीने पहले न्यू चैनल दिखा रहे थे भाईया अब तीसरी वर्ल्ड वार होने वाली है क्या होने वाली है और एक ऐसा माहुल क्रियेट कर दिया पता नहीं क्या हो गया भाईया आप तो घरों में कुछ जाओ और अपना आपके स चोड़ा सा क्या है भी बाउन्डरी डिस्पेउट अब देखिए पड़ोसी पड़ोसी मैं फूदा बाउनिदी डिस्प्यूट होता है न यह तुमने कार क्यों खडी कर दिया किक है तो एसे कर के तुमने अमारे यह अपनी चोगी क्यों लग ती किक है तुम हमारे गेट क इसलिए देखिए मैं ऐसे एक मैं बना देता हूं छोटा सा यह कुछ ऐसे यह अर्मीनिया है और यह देखिए अर्मीनिया हो गया ड्रो हो जाने दीजिए और यह मान लिया ही हमने क्या है यह अजर्वैजान है ठीक है अब इस तरीके से है अब यह अर्मीनिया हो गया लिख द यह अजर बैजान है अजर बैजान ठीक है अब बेसिकली क्या है यह सिया सुन्नी वाला मामला है एक इनमें सुन्नी सुरी सिया सुन्नी नहीं एक में क्रिश्चन पॉपलेशन जाता है एक में मुस्लिम पॉपलेशन जाता है ठीक है अब इससे क्या होगा यहाँ पे एक में दिख रहा हो गा आपको यह जो इलागा है ये नागोरनौ करभाक का एरिया है अब यहाँ पर क्या है ये किसके कब्ज में है ये अर्मीनिया के कब्जे में है तो यह कबजे में किसके में है यहाँ पे अर्मीनिया के कबजे में है और यह अजर्बेजान का इलाका है और बिसिकली डिस्प्यूट यही है ठीक है और 1994 से इस पर इनका क्या है कबजा है ठीक है अब ऐसे में क्या हुआ है यहाँ पर गुटबंदी अब दिखिए जियो पॉलिटीक्स का मतलब है अपने यहां लडाई मत करो किसी हमारे दुस्मन से ना किसी दूसरे के दुस्मन के दोस्त के इलाके में आ कहीं अपने घर के बाहर कहीं लड़ा कर लो ठीक है तो अब फो क्या रहा है यह बसके संग में और बहत सारी अब देश जो है वो आके खड़े हो गए है अब होता क्या है कई बार कुछ देश ऐसे हैं टतस्ट कुछ देश ऐसे टतस्ट टतस्ट देश होते हैं वो क्या है वो दोनों की दोस्त होते हैं अब बैया उनके सामने समश्या आ गई हम जो है यह किसके संग में जाएं किसके संग पाकिस्तान है भारत है चीन है रूस है यह सब इन दोनों की सपोर्ट में आगा है कोई इसकी में और यह हम यहां पे डेटेल में अलग किसी वीडियो में पीछे हम कवर कर चुके हैं एक करेंट अफेर के सेशन में यह सारा सब ठीक है डेटेल में क्या है बेसिकली यह तो आप हमारे पीछे के वीडियो देख सकते हैं ठीक है तो यहां पे आप टेग सर्च करेंगे एजीली आपको मिल जाएगा हमारा कमटिशन टाइम्स के ठीक है तो वहां पे यहां फिर हम एक और सेपरेट वीडियो बना देंगे अब क्या है एक महीने से जगड़ा चल ला है तो यहां अर्मीनिया के जो यहां पे क्या है प्रदान मंतरी है ठीक है प्राइम निस्टर कौन है निकोल पशिनियन तो यह जो यहां फोटो देख रहा है यह अर्मीनिया के कौन है यह प्रदान मंतरी है तो इनोंने अभी रशिया से बहिए गुजारिस की है बहिए आप बड़े वहीया हो आप थोड़ा सा क्या है इसको हमारी help कीजिए और इस मुद्दे को समाप्त करने की कोसिस कीजिए और यह थोड़ा सा साही नहीं जा रहा है दौनों तरब जो है नुकसान हो रहा है ठीक है और यहाँ पे एक और चीज आपको बता दूँ अभी कहा है foreign ministers of the Armenia and Azerbaijan met Friday अभी यह शुकरवार को जिनेवा में क्या है एक meeting होई है बहुती महत्मून meeting है for a day of talks brokered by Russia, United States and France मैंने आपको बताया था बड़ी बड़ी country involved हो गई है ठीक है और यहाँ पे Russia, US और France इन्होंने यहाँ पे deal broker करने की कोसिस की है कि भीया मान जाओ बैठ जाओ यहाँ पे और क्या समझ्याएं है हमें तो बता दो ठीक है हो सकता है हम कुछ इसमें कर सकें और यहाँ पे तुम क्या चाहते हो तो बस वही मुद्दा है ज्यादा रिटेल में आप इसे पढ़ लेना ठीक और फिर हम आगे बढ़ेंगे यहाँ पे तो तंजानियन अपोजिशन अलीजिस फ्रॉड इन पोल्स तो यहाँ पे तंजानिया में चुनाव हुए हैं तो आप देख लेना है यहाँ पे कौन जीता कौन हारा ठीक है फिर यहाँ पे बिसनिस पेज बिसनिस पेज में ज्यादा कुछ खास नहीं है हमने बोला था यहाँ पे सेसन के स्टार्टिंग में कभी या आदित ति पुरी अब आदित पुरी पे कॉशन आ सकता है यह longest serving CEO of any Indian bank है ठीक है अभी इनकी age जो है कितनी 75 हो गई तो इन्होंने क्या है यहां से retirement ले लिया और retirement ले लिया भाई जो हमारे RBI के जो प्रावधान है उसके तहद इन्होंने क्या ले लिया यहां पर retirement ले लिया अब retirement ले लिया है तो आपको पता होना चाहिए भी है आधित्यपुरी HDFC के लोंगे यह क्या थे CMD थे chairman CEO सब कुछ थे ठीक है और इन्होंने HDFC को कहीं से कहीं पहुचा दिया कहने का मतलब private sector की वो सबसे बड़ी bank बन गही है HDFC इनके leadership में तो इसलिए बहुत महत्पूर्ण है तो इनका यहां प पढ़ सकते हैं सर्च करके अब हम इनको देख लेते हैं यहां पर नए जो CMD है वो कौन बने है तो नए CMD बने है शशिदर जगदीशन तो यह जो सक्ष यहां पर देख रहे हैं बहुत हसमुक इंसान है यह जो हैं अगले MD बने है और CEO बने है तो हम short में क्या बोलेंगे CMD CEO and MD वैसे CMD की full firm होती है Chairman and MD ठीक है तो आपको पता होना चीए कि भाईया यह सशिदर जगदीशन और डेटेल में आप देख लीजेगा Google सर्च करके ठीक है फिर आगे बढ़े हैं इंडिया's potential participation in COVAX advanced market commitment is underway यह कुछ science and technology का है तो आपको पता होना चीए संडे को यहां पे science and tech का एक page आता है तो इसमें बहुत महित्मूर्ण है आपको इसके एक एक चोटी से चोटी और बड़ी से बड़ी news को जो है यहां पे cover कर लेना है आज हम थोड़ा सा इसको समय अभाब के कारण बहुत समय हो गया है ठीक है और इसको यहीं पे session को जादा आगे लंबा नहीं की चेंगे ठीक है कुछ बच्चे कह रहे हैं कि सर आप तो बहुत लंबा कर देते हैं ठीक है और हमें और भी कुछ करना होता है morning का समय होता है ठीक है तो कोई नहीं हमें इसको science tech का एक अलग से वीडियो create कर देंगे आप इसे देख लेना science tech का इसका इसमें महत्पूर्ण ची ठीक है तो आपको इनको हलके में नहीं लेना है यहां से innovative questions यहां पर technology से related science से related यहां से पूछ लिया आते हैं ठीक है और बहुत ही महत्पूर्ण यहां पर topics को अच्छे से cover किया आता है दाहिंदू में फिर हम बात करेंगे अब देखिए यहां Sunday edition है तो what is swinging US polls यह इधर उतर की चीज़े हैं तो यह एक तरीके से यह opinion type का है page और इसको आप देख लीजेगा पढ़ लीजेगा और फिर हमारा माला बार 20 कल हमने बात की थी माला बार exercise की तो माला बार पर एक dedicated यहां पर profile page है और profile में यहां पर माला बार के उपर पूरा एक detail में अब तक का पूरा सब य से ना और फिर justice is conservative यह कुछ कुछ articles हैं फिर sports का है sports में ज्यादा कुछ नहीं है अब अब देखिए कौन सा tournament हो रहा है हमें daily उसे नहीं देख रहा है क्या कौन से baller ने क्या कुछ कर दिया और चक्का मार दिया ऐसा हो गया गली टूट गई उसका bet टूट गया यह हो गया वो हो गया वो समय नहीं करना है हमें क्या पढ़ना है कि यह tournament हुआ था इसमें यह team है यह कहां हुआ था पिछली बार कौन जीता था इस बार कौन जीता था उसको किस संस्ता ने उसे और नाइस किया था ठीक है यह सारी जीने पढ़नी है अब जब जीते थे तो उसका prize money क्या थ उसका sponsor कौन था ठीक है उसमें man of the match कौन था man of the match मतला final का man of the match और आपके man of the tournament सब्सक्राइब करें क्रिकेट का example ले लेता हूं तो यह football में आपके हो सकता है man of the match तो उसमें जो सबसे यादा goal करता है best performance तो सभी गेमों में ऐसे होता है ठीक है और वहाँ पे हम इस तरीके की चीजों को देखे हैं कि final में कौन-कौन टीम है खेली थी ठीक है point tally में और वहाँ पे कितने जो टीम है उस sports में पार्ट्स बेड़ किया था अब जैसे हमाना lawn tennis की बात करें तो lawn tennis में क्या है अब lawn tennis में भीया कौन-कौन से major tournaments होते हैं यह कुछ चीज है हमें देखनी है किसी भी game के जो जैसे माना ICC है तो ICC क्या करती है वो साल के best players है उनकी list निकालती है तो भीया top पे कौन है team कौन सी top पे यह चीज है आपको देखनी है यह नहीं देखना यार कल के match में क्या हुआ ठीक है वो सब जादा ध्यान आपका interest है आप देखते रही है इसकी कोई मना ही नहीं है ठीक है और उसी से याद होंगी फिर आप एक चीज और यहां पुर्शों की तो देखिए महलाओं का भी देखिए ठीक है और यह बस कोई भी sports है उसमें यही चीज है देखनी है चैस का है और चाहे निसानेवाजी का है आपके cricket का है football का है ठीक है यह सारे आप ज पर समापत हो जाता है जो भी लोग नए है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए और हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए सर यह आपको मतलब आपका आपको जो है यह सेसन कैसा लगा और ठीक है और कल फिर मिलते हैं हम अपने नरधारित समय